वाट्सप गाईज, वेलकम तो लाइफ आई स्टडी, स्वागत आपका लाइफ आई स्टडी पर, देखें लास्ट वीडि़ों हम ने डिसकस किया था, कुशन नमबर ट्वैंटिवन तक, टाइब टू हमारा चला हुआ था, उसके कुशन नमबर ट्वैंटिवन तक हम ने डि यह 10.315, question number 22, 10.315 degree into court minus 405 degree, 405 degree, इसकी value क्या होगी, देखे, बड़ाई simple question है, मैंने आपको कुछ rules इसी से जुड़े बता रखे हैं पहले, तो ध्यान से आपको समझना है, देखो, हम क्या लिख सकते हैं, 10, देखो 315 है, 315, मैंने आपको बताया था, जब हम quadrant पढ़ रहे थे, इस तरह से हमने चक्कर लगाया था, 307 फिड़ाता था, पूरा एक चक्कर, यहाँ पर 315 है, इसका मतलब अभी complete एक चक्कर नहीं हुआ, लेकिन फिर भी 315 किसमें पढ़ेगा, चोथे में पढ़ेगा, जितों आप जानते ही हैं, चबी, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, 270 दिगरी प्लस 45 दिगरी, प्लस 45 दिगरी, इस तरीके से इसको लिखा जा सकता है, 315 को 270 प्लस 45 दिगरी लिखा जा सकता है, यहाँ पर into code, code को हम कैसे लिख सकते हैं, देगी, code में माइनस बहार आ जाएगा, एक पास आप जानते, मैंने आपको बताया था, sin minus theta, बराबर होगा, minus के, sin theta, यह मैंने आपको बताया था, cos minus theta, इस में plus हो गया था, इस में क्या हो गया था, plus, तो यह हुआ था आपका plus के cos theta, और 10 में क्या हुआ था, 10 में भी यह minus क्या आ गया था, बाहर आया था, तो यह rule हमने जाद किये थे, ठीक, तो ऐसे ही code में यह minus है, इसको हम बाहर लिख सकते हैं, बाहर मतलब सबसे starting में इसको लिख लेंगे, ठीक है ना, चलिए, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, 307 plus 45 दिख, तो हमने इनको ऐसे जो है, लिख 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 लिख, तो, 270 plus theta, याद कीजिए, मैंने आपको बताया था, 90 और 270 में change होगा, 90 और 270 में change होगा, 10 किस में बदलेगा, code में, 10 किस में बदलेगा, code theta, क्योंकि 270 में plus है, तो हम कौन से ना गए, चोथे क्वाडरेंट में, और चोथे क्वाडरेंट में, केवल और केवल मैंने बताया था, cos theta और sec theta, ये दोनों ही plus के बताया थे, बाकि सारे क्या हो जाएंगे आपके, minus, तो, ये आएगा आपका, minus के code theta, तो इसका meaning, हम इसको यहाँ पर, क्या लिखेंगे, minus तो पहले से है ही, एक minus हमारा आएगा, minus के, ये बन जाएगा code, और इस code के साथ क्या आएगा, 45 degree, ठीक, into, code, 360 plus theta, यार रिखेंगे, मैंने कहा था, 90, sorry, 180 plus, 180 minus, 360 plus, 360 minus में, कोई change नहीं होगा, तो code जो है, code ही रहेगा, ठीक, और कितना याएगा, 45 degree, क्योंकि, 360 यहाँ पर होता है, एक चक्कर बुड़ा का पूरा, 360 नहीं होगा, इस line पर आखरके, और जब 360 से में पलस पहुच जाएगे, तो हम किसे पहुच जाएगे, तो इसलिए यह positive ही रहेगा, और 360 में हम कोई change नहीं करते हैं, ठीक है, यहाँ पर देखो, minus minus कर जाएगा, plus, यह होगा, plus, code 45 की value 1, और ऐसे ही code 45 की value 1, 1 into 1, 1 ही आएगा, तो हमारा answer इसमें कर जाएगा, 1, तो इसका answer चेक कर सकते हैं आप लोग, 22 का question number, 22 का 2, हाँ, 1 ही आ रहा है, तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं, चलिए अब देखते हैं question number 23, question को आपको बहुत ध्यान समझना है, इतने बहारी question नहीं है, ठीक है, आसाली से आपको समझ में आ जाएगे, चलो, देखते है question number 23, question number 23, question number 23 में क्या कहा गया है, 10 2 theta into 10 4 theta, 23 में, 10 2 theta into 10 4 theta is equal to 5, तो 10 3 theta का मान क्या होगा, हम से निकालने के लिए कहा है, 10 3 theta का मान क्या होगा, अच्छा एक बात देखिए, 3 theta का मान कुछा है, 10 3 theta का, अगर हम theta निकाल ले, अगर हम क्या निकाल ले, theta, तो theta को यहां रखेंगे, 3 से multiply करेंगे, और उसी के according angle देख करके, हम value को find out कर लेंगे, तो सबसे पहले, जो given condition है, यहां से क्या करेंगे, 10 2 theta, यह multiply कर रहा है, 10 4 theta, 10 4 theta multiply कर रहा है, निके जाट क्या करेगा, 1 के, divide करेगा, तो यह आ गया, 1 upon 10 4 theta, क्या आप पे हाथ क्लियर है, चलिए, मैंने माल जाट क्लियर है, तो 10 2 theta, 1 upon 10, मैंने बता रखा है, 1 upon 10 क्या होगा, code, तो यह बन जाएगा हमारा code 4 theta, अब एक बात, मैंने आपको बताई थी, क्या, कि अगर 10 बराबर है 10, तो angle बराबर जाएगा angle, sign बराबर है sign, तो angle बराबर हो जाएगा angle, cos बराबर है cos, तो angle बराबर हो जाएगा angle, लेकिन यहाँ पर 10 बराबर code, code को 10 में convert करेंगे, 10 2 theta, इसको हम क्या लेक सकते हैं, 10 90 minus 4 theta, अब 10 बराबर 10 के हो गया है, तो हम क्या करेंगे, angle को compare करतेंगे, 2 theta is equal to 90 minus 4 theta, 4 इदर आगे कितने जाएगा, add हो जाएगा 6 theta, और यह जाएगा हमारे पास 90, theta की value कितने आएगी, 15 degree, क्योंकि 15 theta कितने होते हैं, 90, हमें value निकालने हैं, 10 3 theta, और theta की value हमारे पास कितने आ गई है, 45, sorry 15, तो 15 कितने हो गए हमारे पास, 35, और 10 45 की value, आप लोग सभी जानते हैं, कितना आएगा हमारे पास answer बना जाएगा, तो इस तरीके से हम इसका answer लाएगे, इसका answer आएगा आपका 1, 23 का option number 3, 23 का option number 3, check कर लेते हैं, हाँ जी, यही आ रहा है, option number 3, चलिए, अब देखते हैं, question number 24, 24 भी easy है, बड़ा यह आसान question है, note करते हैं आप लोग, ठीक है, note करते हैं साथ साथ, और अपने copy pen को साथ में लेकर बठें, समझें, उसके बाद note करें, ऐसा नहीं है कि आप मेरे समझाते समझाते ही note करें, वो गलत होता है, आप कुछ ना कुछ जरूर भूल जाते हैं उसमें, या आप उतना focus नहीं कर पाते हैं, एक time में पहले समझें, उसके बाद उसको लिखें, ठीक है, चलिए, अब देखते हैं next question, next question में कहा गया है, sine alpha plus cos beta is equal to 2, question number 24, sine alpha plus cos beta is equal to 2, और alpha जो beta है, beta और alpha, उसे ने कहा है, कि, beta से बड़ा है alpha, और beta greater than equal to 0, and alpha less than equal to 9, यह कहा गया, यह condition given है, आप से निकालने के लिए क्या कहा है, sine to alpha plus beta, value निकलवारा है, वो sine to alpha plus beta, upon 3, यह value उनसे वो निकलवाना चाहता है, चलिए, आराम से करेंगे, फिर से वही चीज, हम क्या करने वाले हैं, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, चलिए, क्या तयार हैं सोचने के लिए, मैं आपको टाइम देता हूँ, 5 सेकंड का, आप सोचो, कि sine alpha plus cos beta, 2 कैसे हो सकता है, sine alpha plus cos beta, जोड़ करके, 2 किस तरीके से आ सकता है, जल्ली से सोचिए, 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 चलिए, बहुत बच्चों ने सोच लिया है, और मैं इमान के चलता हूँ, कि आप लोगों ने सही सोचा होगा, चलो इधर देखो जाए जान से, sine alpha plus cos beta, कितना है, 2, अच्छा, अगर, यहाँ पर इसकी value 1 हो जाए, इसकी value 1 हो जाए, कितना जाएगा, 1 और 1, 2, मानते हैं आप, चलो, अब, sine में value 1 किस की होती है, आवाज आई सर, sine 90, चलिए, sine 90, ठीक है, cos में value 1 किस की होती है, आवाज आई सर, cos 0, cos 0 की value 1, ठीक, plus cos 0 की value 1, 1 and 1, is equal to 2, साथ यसाथ, यह है alpha, alpha के दिना है 90, और यह है beta, given condition में यही का आगया है, कि beta की value, alpha से छोटी हो, देखिए, beta, alpha से छोटा है, number से छोटा होगा, 0, और, alpha, 90 के बराबर भी हो सकता है, और 90 से छोटा भी, तो alpha 90 के बराबर है, इसमें कोई जोटा नहीं है, beta, 0 के बराबर हो सकता है, और छोटा भी, तो 0 के बराबर, beta हमारा यहां पर है, तो हमारे सारी conditions के लिए हैं, अब में कोई दिक्कत नहीं है, that means, alpha equal to 90 दिक्ट देंगे, और beta equal to 0, तो हमारी अराम से बेल लिवाने वाली है, देखिए, sin 2, alpha के जगे, 90 दिक्री, प्लस, beta के जगे, 0 दिक्री, अपोन 3, यहां पर देखिए, कितनो जाएगा, 0, कुछ ओड सकते हैं, 0 add ओकर, वही संख्या जाएगी वापस में, 30, sorry, 90 को कितनी बार काटेगा, 30 बार, और 32 कितनो जाएगा, 60, sin, 7, और sin 60 की value कितनी होती है, हमारी, root 3 upon 2, तो इस तरीके से हमारा answer के आएगा, root 3 upon 2, अच्या, options को तोड़ा divert करके दिया है, चलिए देख लेते हैं, ऐसे option नहीं गया उसमें, option दिया है, sin alpha upon 2, cos alpha upon 3, sin alpha upon 3, और cos 2 alpha upon 3, इस तरह से दिया हुआ है, तो हमें ये चेप करना पड़ेगा, कि ऐसा कौन सा option है, जो, alpha की जगे 90 रखने पर, root 3 upon 2 देता है, चलिए, पहला option देखिए, sin, alpha विजन क्या रखनेंगे, 90, 90 upon 2, sin 45, चलिए, देखे चेप करके बता रहा हुआ हूँ, sin alpha upon 2, sin, 90 रखेंगे यहाँ पर, upon 2, sin 45 आएगा, sin 45 की value क्या होती है, 1 upon root 2, ये नहीं होती, तो ये option नहीं होगा, दूसरे मेंगे एक चेप करेंगे, 90, cos, cos, alpha upon 2 है, और cos, 90 की value की तिन रखी 90, और, upon 3 है, sorry, यहाँ पर 3 रखेंगे, तो हमारे पास कितना आएगा ये, cos 30, cos 30, याद कीजिए, cos 30 की value, root 3 upon 2 ही आती है, तो हमारा इस तरीके से, question number 24 का second ही answer आएगा, क्या answer होगा हमारा second, जी हाँ, second ही हमारा right answer, चलिए, चलते हैं next question पर, जल्दी से question को आप note कीजिए, question number 25, question number 25, question number, आपकी स्क्रीर पर आपको दिखाई दे रहा होगा, चलिए रेक्ते हैं, अच्छा, एक चीज मैं आप से और कहाना चाहूँगा, जो अच्छे algebra के लिए परिशान है, अपलोडेट है, आप algebra की प्लैलिस्ट में जाकर, वहाँ से एक एक वीडियो को complete कर सकते हैं, और बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने आपके समझाया आप लोगों को, ठीक है, वीडियो के description में मैं लिंक डाल लूँगा, आप वहाँ पर जाकर के उसको क्लिक करके पहुंच सकते हैं वहाँ तक, और हाँ साथ ही साथ, जो बच्चे टेलिग्राम ग्रूप में एड़ होना चाते हैं, वो एड़ हो जाईए, वहाँ पर आपको एड़ होने से क्या होगा, जैसे ही मैं वीडियो अप्लोड करता हूँ कोई नया, तुरंत आपके पास notification नहीं आते YouTube के दुआरा, तो मैं क्या करता हूँ, उस वीडियो को मैं जैसे अप्लोड करता हूँ, गुरूप में शेयर कर देता हूँ, ताकि आप तक बहुत तेजी से वा वीडियो कोँच पाए, जैसे ही महाँ पर अप्लोड होगी YouTube पर, आपको जो है वीडियो मिल जाएगा, तो गुरूप में जुरने का आपको ये फाइदा, और भी बहुत सारी फाइदे होगी, ठीक है, और आप चाहें तो मुझे Instagram और Facebook पेज़ पर फोलोग कर सकते हैं, देखिए, नेक्स क्वेशन है, क्वेशन है, कोट 10 डिगरी, इंटु कोट 20 डिगरी, इंटु कोट 60 डिगरी, इंटु कोट 70 डिगरी, इंटु कोट 20 डिगरी, इंटु कोट 70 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 डिगरी, इंटु कोट 80 डिगरी, इंटु कोट 70 डिगरी, इंटु कोट 80 डिगरी, मैंने आपको क्या point बताया था , मैंने आपको क्या point बताया था , मैंने बताया था , कभी भी इस तरह की multiplication दे रखी हो , quote 10 और 80 , quote 10 और 80 कितने जाए गा 90 , और जैसे ही 90 बनेगा , मैंने आपको क्या बताया था , आपको 1 मान लेना है , same 20 and 70, 90 तो इसको भी आपको क्या मान लेना है अब तो इस सारा बनाओ गया बजाब आपके पास केवल और केवल कोट 60 की वैल्यू कितनी आएगी याद किजिए 1060 की वैल्यू रूट 3 1060 की value root 3 तो quote 60 की value 1 upon root 3 और यही हमारा answer होगा 1 upon root 3 एक बार match कर लेते हैं question number 25 का 25 का 4 yes यही आपका answer है इससे तेज कोई तरीका नहीं हो सकता इस जैसे question को करने का अगर आपको यह question अच्छा लगा सच में आपको समझ आया instant तरीका आपको लगा तो आप वीडियो को जरूर like करें comment करें और वीडियो को share जरूर करें चलते हैं question number 26 question number 26 question number 26 में कह रहा है sine alpha 26 sine alpha into sec 30 plus alpha sec 30 plus alpha is equal to 1 अब देखे इसने क्या दिया हुआ है alpha के बारे में बताया है जो alpha हमारा होगा वो यहाँ पर 0 से greater 0 से क्या होगा greater और 60 से छोटा और 60 से छोटा और उसने value निकालने के लिए कहा है sine alpha plus cos 2 alpha value निकालना है में sine alpha plus cos 2 alpha इसकी value निकालनी है अब देखें सबसे पहले यहाँ पर फिर से वही बात sine alpha plus cos alpha अगर हम alpha निकालने में काम्यार हो जाते हैं इस alpha को निकालने में अगर हम सफल हो जाते हैं तो alpha की value को यहाँ रखेंगे और बहुत तेजी से हम अपनान सब लेकर आएंगे तो देखें given condition का यूज करेंगे दिया हुआ है sine alpha into जो यह गुना वाला portion है ध्यान से सुनना जो यह गुना वाला portion है गुना वाले में क्या दियागा गुना में क्या है sack 30 plus alpha जब यह गुना इधर जाएगा वन के नीचे तो भाग करेगा 1 upon sack और 1 upon sack क्या बनेगा cos तो बराबर में जातर के यह बन जाएगा cos 30 plus alpha cos 30 plus alpha अब मैंने आप खोई चीज़ों बता रखी है sin बराबर sin तो angle बराबर angle cos बराबर cos तो angle बराबर angle 10 बराबर 10 तो angle बराबर angle लेकिन यहां sin बराबर cos तो या तो sin sign करो दोनों side या फिर cos करो तो यह जाके बात बनेगी तो हमने क्या किया sin alpha इसको बहार रिख सकते हम sin 90 minus 30 plus alpha अब sin बराबर sin तो angle बराबर angle alpha बराबर 90 minus 30 plus alpha यह देखिए 90 में से 30 गटेगा 90 में से 30 गटेगा 60 बचेगा minus plus minus के alpha minus plus minus के alpha minus के alpha इदर आकर कितना आएगा 2 alpha alpha की value दो से काट दें कितना आएगा 30 degree अब देखिए condition भी वही दिवह है कि alpha की value 60 से और 0 के बीच में हो लिए तो alpha हमारा 30 आएगा है अब हम क्या करेंगे जद्वी से यहाँ पर 30 को put करेंगे 30 को यहाँ पर put करेंगे sin 30 plus cos 2 into 30 कितना जाएगा 60 ठिक sin 30 की value 1 upon 2 cos 30 60 की value 1 upon 2 half and half will be 1 आधा और आधा कितना जाएगा 1 तो हमारा इस तरह के से इसका answer आना चाहिए first 26 का first 26 का first yes 26 का कितना आ रहा है one answer आ रहा है ठीक है चलिए देखते हैं अपना question number 27 जल्दी से note करते रहें साथ साथ जल्दी से note करते रहें और हाँ एक चीज और कुछ बच्चों का यह कहना है कि सर आप geometry का topic start कीजिए geometry की हमें बहुत जरूत है तो मैं आपको directly बोल रहा हूँ कि जिन बच्चों को geometry चाहिए वो वीडियो में comment करके बताएं और minimum 100 student का मुझे सहयोग चाहिए लगभ 100 student comment करके बताएंगे कि आप लोग तयार है वीडियो चाहते हैं या नहीं ठीक है देखे question number 27 27 question क्या है 10 alpha minus beta is equal to 1 question number 27 10 alpha minus beta is equal to 1 निकालना क्या है हमें sec alpha plus beta एक और condition given है एक और condition क्या है given है क्या दियावा है sec alpha plus beta is equal to 2 upon root 3 2 upon root 3 और alpha beta धनात्मक हो तो alpha का नियुनतम मान क्या होगा alpha का नियुनतम मान उसने निकालने के लिकाहा है बड़ा यह आसान question है बिना लिखे आंतर आ सकता है लेकिन मैं तो आपको समझाने के लिए हूँ समझाऊंगा फिर उसके बाद आपको बिना लिखे करना है इधर हमें पता है 10 alpha minus beta पराबर 1 आप यह देखो कि 10 में 1 किसकी value होती है आप सभी जानते है 1045 ठिक आप यह देखो सेक alpha plus beta is equal to root 2 upon root 3 sorry 2 upon root 3 2 upon root 3 तो 2 upon root 3 आप सेक में देखो value किसकी होती है यह value आएगी आपकी सेक 30 की कितने की आएगी सेक 30 की क्योंकि कोस 30 3 upon root 2 root 3 upon 2 तो सेक 30 उसका बढ़ दाएगा 2 upon root 3 तो यहाँ पर alpha minus beta alpha minus beta is equal to 45 degree and alpha plus beta is equal to 30 degree now मैंने आपको बता रखा है कि अगर आपको alpha निकाल नहों या पहले वाली value निकाल नहीं हो तो इनका sum करो इनका क्या करो sum कितना हैगा 75 75 का आदा करेंगी तो कितना हैगा 37 is to half 37 and half 37 and half तो इसका answer कितना हैगा आपका 4 27 का 4 27 yes option number हमारा 4 ही answer आ रहा है बहुत तेजी से answer आया है देखिए मैंने आपको बताने के लिए लिखा है ना बताओं solve करके यहां पर ना दिखानता तब भी आप answer लेके आने वाले हैं इसका ठीक है आप इसी तरीके से बीटा निकाल सकते हैं इनको घटाएंगे घटाएंगे जो बचे का उसका half कर देंगे कितना बचेगा पंदरा डिगरी बचेगा उसको पंदरा का half सारे साथ तो बीटा की value भी आपके सारे साथ आजाएगी यहां से ठीक है क्लिए रहे हैं चलते हैं next question पर next question question number है हमारा 28 question number 28 question number 28 में क्या कहा गया है cos square alpha question number 28 cos square alpha या theta upon coat square theta minus cos square alpha sorry cos square theta is equal to 3 यह दिया है तथा theta की जो value है वो 0 से greater और 90 से छोड़ी इसका मतलब 0 और 90 के बीच में theta की value यहां पर exist करती है theta का मान कितना होगा हमें value निकान लिए हमें theta ही find out करना है सबसे पहली बात तो जो theta की value आएगी वो 0 से 90 की बीच आने चाहिए तीनों के तीनों के तीनों option 0 से 90 के बीच दे रखे हैं चलिए कोई बात नहीं देखे सबसे पहले में आपर क्या करेंगे हम cos square theta upon हम जानते हैं कि quote के equal क्या होता है quote बनाबर मैंने आपको क्या बताय था quote theta is equal to cos theta upon sin theta यह उता है कि अब क्योंकि यहाँ पर इसका square है तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा square जाएगा तो यहाँ पर हम cos square theta upon sin square theta इसकी जगे रख देंगे minus यहाँ पर क्या हो जाएगा cos square theta इसके नीचे one मान सकते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखिए आगे यहाँ पर हम क्या कर लेंगे कोस स्क्वाइर थीटा अब यहाँ भी कोस स्क्वाइर है और यहाँ पर भी क्या है कोस स्क्वाइर तो हम क्या करेंगे कोस स्क्वाइर कोमन लेंगे कोस स्क्वाइर यहाँ से क्या जाएगा common आ जाएगा अंदर क्या बचेगा 1-sin2 theta और यहाँ पर क्या बचेगा minus के 1 यह बच जाएगा ठिक है यहाँ पर cos2 theta से cos2 theta खतम हो जाएगा ठिक, बराबर पर 3 भी दिरक्था है 3 को भी सासर लेगी चलेगी अब देखिए यहाँ पर इसके नीचे 1 मानते हुए 1 की 1 में multiply होगी sin2 की 1 में multiply होगी उपर आपका उल्लेडी 1 बचा हुआ है नीचे क्या होगिया 1-sin2 theta जब sin की नीचे होगी तो नीचे क्या आएगा sin2 theta आएगा जो की घूम करके ऊपर चला जाएगा sin2 theta और एक वल में कितना जाएगा 3 ठेक है यहाँ तक समझ गए अग sin2 theta याद कीजिए मैंने आपको एक identity बताई थी sin2 theta plus cos2 theta is equal to 1 यह identity आपको बताई गए थी यहाँ से cos2 theta is equal to 1 1 यह दर जाके minus sin2 theta तो cos2 theta की value क्या आती है 1 minus sin2 theta तो नीचे देखिए 1 minus sin2 theta इसको क्या लिए लेंगे cos2 theta और बराबर कितना 3 sin2 theta upon cos2 theta बन जाएगा हमारा tan2 theta is equal to 3 यह बन जाएगा ठीक है अब हम क्या करेंगे square है tan2 theta is equal to 3 तो square अटे का अधर कहा जाएगा root में तो यह आजाएगा हमारा tan2 theta is equal to root 3 अब याद कीजिए कि tan में root 3 value किस angle पर आती है हमें पता है tan में जो root 3 value आएगी वो आएगी tan 60 degree में तो angle बराबर कितना जाएगा हमारा 60 degree यही हमारा क्या होगा answer हो जाएगा इस परिके से हम इस question को बड़े असानी से कर सकते हैं चलिए चलते हैं अपने next question पर next question देखते हैं next question है हमारा question number 29 question number 29 देखिए वीडियो को आप like and share जरूर किजीएगा अगर चैनल पर आप लोग अभी नए हैं पहली बार चैनल को विजिट किया आपने तो आप चैनल को subscribe जरूर कर लें ताकि आपको कोई भी नई update वीडियो जो मैं डालता हूँ तो रन्त आपको मिल जाए और आपका फाइदा हूँ ठीक है चलिए बाई चलते हैं next question 29 पर 29 में दिया गया है A is equal to question number 29 A equals 10 11 into 10 29 10 11 degree into 10 29 comma B is equal to 2 into quote 61 quote 61 quote 79 quote 79 sorry 79 degree तो निम्न में कौन सही है चार relation दिये हैं आपको option में वो कहारा है कौन सा सही है A बराबर 2B A बराबर माइनस 2B 2 A बराबर B 2 A बराबर माइनस B चलिए देखते हैं यहाँ पर हम जो second condition है B is equal to 2 quote 61 into quote 79 इसको हम 10 में convert करने की कोशिश करेंगे किसमें 10 में convert तो देखें यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारे पास 2 इसको हम क्या लिख सकते हैं quote 90 degree minus कितना लिख सकते हैं 29 हम लिख सकते हैं इसको 29 quote 79 quote 79 को quote 79 को कैसे लिख जा सकता है quote 90 minus 20 या 90 minus 11 90 minus कितना 11 ऐसे लिख जा सकता है तो मैंने आटो क्या बता रखा है quote 90 minus theta बन जाएगा 10 theta क्योंकि 90 में होता है change तो 2 quote का क्या बन गया 10 21 degree अब क्योंकि 90 minus theta याद किजिए first quadrant में आएगा first quadrant में आने की वज़ें से plus ही रहेगा change तो होगा 10 या quote उल्टे तो होगे quote 10 बनेगा 10 quote बनेगा लेकिन change की वात करें तो plus ही रहेगा ऐसे ही same quote 11 quote 90 minus 11 बन जाएगा 10 11 अब देखिए ये value ये value जो i b बराबर ये value क्या है क्या ये वाली value है 10 11 into 10 29 10 11 into 10 29 तो यहां पर हम इसके ज़र क्या रहेगे a तो b बराबर हमारा क्या जाएगा 2 a और यही हमारा क्या होने माला है answer तो option number 3 2 a is equal to b option number 3 हमारा क्या आएगा answer आ जाएगा इस तरीके से हम इसको आसानी से कर सकते हैं ठीक है question number 30 30 में कहा गया है 10 15 degree is equal to 2 minus root 3 30 में कहा गया है 10 15 degree is equal to 2 minus root 3 तो 10 15 तो 10 15 degree into quote 75 quote 75 plus 10 75 10 75 into quote 15 हमें इसकी value को निकाल ला है इसकी value निकाल रही है अब आप एक बात ध्यान से देखो यहाँ पर 10 15 की value given है 2 minus root 3 चलिए हमने माल लिया 10 15 की value direct यहां रख सकते हैं ठीक है quote 15 10 15 की helps में quote 15 भी अराम से बना सकता हूं बात ध्यान देना आप आप 10 का उल्टा कर देंगे क्या बन जाएगा quote 15 बन जाएगा जब इस value को उल्टा करेंगे 2 minus root 3 को तो यह उल्टा करने का मतलब minus का कर दो आप लो plus 2 plus root 3 चलिए इधनी की बात माल ली कि सर हम 10 15 डिगरी की value रख देंगे quote 90 minus 15 डिगरी लिखा जा सकता है क्योंकि 90 minus 15 75 ही तो है 90 minus 15 75 ही तो आएगा लिखने का तरीका चेंज किया है यहां पर इसको हम क्या कर सकते हैं यहां पर हम इसको लिख सकते हैं 10 90 minus 15 डिगरी into quote 15 को हमने ऐसे ही रखा आगे हम जानते हैं कि 10 15 as it is quote 90 minus theta जान दीजे quote 90 minus theta क्रायता क्या हो जाएगा 10 theta यानि कि 10 और theta कितना यहापर 15 डिगरी plus 10 90 minus theta क्या बच जाएगा quote theta और theta कितना इधर 15 डिगरी into quote 15 डिगरी यहाँ से क्या बनेगा जब अल्टिकला जाएगी 10 into 10 10 square 15 डिगरी plus quote into quote quote square 15 डिगरी यह बन जाएगा अब देखे उपर क्या दिया हुआ है 10 15 की वहले 2 minus root 3 whole square यहाँ पर quote square 2 plus root 3 whole square ठीक है same यही यहां से भी यही आएगा और इसका गणर देंगे हम double तो 7 और 7 गुनी 14 तो इस तरीके से हमारा answer जाएगा 14 option number 1 option number 1 ठीक है चलिए next question पर चलते है question number 31 question number 31 देखे दोस्तों मैं आप लोगों के लिए बहुत कोसित कर रहा हूं कि आपको best से best solution questions का provide करूं ज्यादा से ज्यादा मैं focus करता हूं आप लोगों को समझाने के ऊपर ठकान मुझे होती है सभी को होती है लेकि मेरा focus रहता है कि आपको समझाने का आपको explain करने का ताकि आपको कोई भी confusion ना रहे ठीक है जब मैं आप लोगे लिए इतना कर रहा हूं तो आप थोड़ा सा help जरू करें आप इस channel को मुझे तक सीमित ना रखें यह आपका channel है यह आपके लिए बनाया गया है तो आप इसको हर समय support करें इसको promote करें जदस जदस आप लोग share करें एक family को बहुत बड़ा बनाते चले है ठीक देखिए question number है हमारा 31 question number 31 में कहा गया है 10 theta plus 4 theta is equal to 2 question number 31 10 theta plus 4 theta is equal to 2 value निकालनी है 10 की power 5 theta plus quote to the power 10 theta यह value में निकालनी है ठीक है तो देखिए कैसे निकालनी है given condition पर एक थोड़ा सा विचार कीजिए आप एक बात देखो 10 plus quote बराबर 2 आ रहा है 10 plus quote बराबर क्या रहा है 2 आ रहा है 2 कैसे आ सकता है 2 कैसे आ सकता है आप एक बात देखो अगर हम theta बराबर यहां पर 45 foot करें तो 10 45 1 ऐसे ही quote 45 1 तो 1 plus 1 बराबर 2 आ जाएगा तो यहां पर theta बराबर 45 रख देंगे और बले बले आन चला जाएगा तो देखो जी 10 45 डिगरी पावर कितना 5 है plus quote 45 डिगरी पावर कितना 10 10 45 की value 1 1 की पावर 5 plus quote 45 1 और 1 की पावर 10 अब जानते हैं 1 की पावर कितनी भी हूँ 1 की पावर कितनी भी हो चाहिए 100 हो, चाहिए 200, चाहिए 100,000, तो कितना आएगा, 1 ही आएगा, इधर से भी 1 ही आजाएगा, और 1 और 1 कितना आएगा, 2, तो इस तरीके से इसका अंसर भी हमारा कितना आएगा, 2 ही आएगा, इसका अंसर भी कितना आएगा, 2 ही आएगा, चलिए अब चलते अपने next question प अच्छा कुश्चन है CHSL, DEO, Data Entry Operator and LDC Clerk में Lower Division Clerk में यह आया हुआ है 32 32 देखिए ध्यान चे समझना है, बहुत ही ध्यान समझना बड़ा प्यारा सा कुश्चन है sin square 1 degree sin square 1 degree plus sin square 3 degree sin square 3 degree plus sin square 5 degree dash dash कहां तक गया है यह sin square 85 degree plus sin square 87 degree sin square 89 degree यहां तक रुका है और उसने कहा इसका मान कितना होगा इसका मान कितना होगा देखिए घबराना नहीं है आपको घबराना नहीं है और मैं इसमें formula लिए लगवाने वाला हूँ कुछ लिए लगवाने वाला आपका अंसर एकदम बहुत आसानी से आने वाला है देखिए कैसे अंसर आएगा एक बात आप सोचो अगर ध्यान से सुनना वो ध्यान सुनना तभी समझना आएगा अगर एक से लेकर नब्बे तक एक से लेकर नब्बे तक टम्स होते यानि के एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आपनो, दर्स और नब्बे तक तो टोटल संख्याएं कितनी होती हमारे पास? नब्बे हो जाती है, कितनी हो जाती? नब्बे है, ठीक, लेकिन, अब इसने क्या किया है? जो बीच में संख्याएं आ रही थी, उनको हटा दिया, बीच में जो संख्याएं आ रही थी, उनको इसने जो है, हटा दिया है, देखिए कैसे हटाया ये जितनी विसम संख्याएं थी ये उसने हटा दी तो टोटल 90 संख्याएं थी 90 में 45 संख्याएं थी 45 संख्याएं थी 45 संख्याएं और 45 विसम तो अब जब हमारे पास 1, 3, 5, 7, 9 87, 89 करके बचेंगी तो 45 संख्याएं थी तो टोटल नमबर कितने बचे 45 मतलब हमारे पास कितने पद बचे ये टोटल 45 पद है कितने हैं 45 पद चिट अब जब हमारे पास 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 ऐसे करके हम चल रहे हैं बीच में एक तरम आएगा 45 मतलब साइन 49, साइन 41, साइन 43 और साइन 45 साइन 45 ध्यान दीजेगा साइन 45 तो टोटल नमबर हमारे पास कितने हैं टोटल पद कितने हैं 45 45 में से एक बीच में जो पद आएगा कही ना कहीं वो आएगा हमारे पास साइन इसक्वाइर 45 डिगरी साइन इसक्वाइर 45 डिगरी ठीक इसकी वैल्यू कितने जाएगी आपॉन रूट 2 और इसका कितना जाएगा स्क्वाइर क्योंकि यहां पर क्या है इस्क्वाइर तो वन अपॉन टू वन का स्क्वाइर वन रूट टू का केवल टू ठीक है अब इस पद की पहले लिगरी है हमारे पास वन अपॉन टू अब हमने एक पत्व देख लिए अब हमारे पास कितने पद बचे चवालिस पद बचे कितने बचे चवालिस समझ रहे हैं अब ध्यान दीजी मैंने आपको क्या बता रखा है वन डिगरी इनको एक सास लोग कितना आएगा वन आएगा क्योंकि वन एट्टी नाइटी नाइटी जहां भी नाइटी बने मैंने क्या बता रखा है वन चलो वन आगया थिरी डिगरी एटी सेवन डिगरी एटी सेवन और थिरी नाइटी यह क्या हो गया वन त तो 2 टर्म मिलकर 2 टर्म मिलकर 1 बंद रहे हैं 2 टर्म मिलकर कैकर पर mimPI कंच ऑन हीएफ नम इस तरीके से हमाना आंसर क्या गिएगा कोई formula आपको नहीं लगाना, थोड़ा सा आपने brain का यूज करना है, दिमाग का यूज करना है, बिना लिखे आपका answer आजाएगा, मैं कहरा हूँ बिना लिखे ही आएगा, थोड़ा सा अगर ध्यान से पढ़ लोगे तो, ठीक है, तो इस तरीके से हमारा 32 का भी answer आजाएगा, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही बात करेंगे, और आगे के पार्ट को भी हम किसी दमदार तरीके से करने वाले हैं, concept से पढ़ेंगे, हर चीज सामदाम, दनभेद, हर चीज आपके लिए possible यहाँ पर हो पाएगी, अगर आपको दिल से lecture अच्छा लगा है, आपको सभी question सम कोई भी confusion नहीं रहा, तो please like, share and subscribe जरूर कीजिएगा, मिलते हैं आपसे next video में, goodbye, kata and take care.